नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं 22 जून 2021 आज आपके पूरे दिन का हाल लेकर, यानी dainik rashifal लेकर, वार के स्वामी मंगल देव को नमन कर मंगल की कामना करते हुए चलिए राशिफल का एक कार्यक्रम प्रारंभ करते हैं। बात करेंगे सबसे पहले आज के पंचांग की। आज मंगलवार है, ज्येष्ठ मास शुक्ल पक्ष की आज द्वादशी तिथि है, जो दिन में दस बजकर के चालीस मिनट तक है और इसके पश्चात त्रयोदशी तिथि है। विशाखा नक्षत्र है दोपहर में दो बजकर के तेईस मिनट तक और इसके पश्चात अनुराधा नक्षत्र है। सिद्धयोग बालव करण है। बात हो गई पंचांग की। चंद्रमा आज तुला राशि में प्रातःकाल नौ बजे तक रहेंगे और इसके पश्चात वृश्चिक राशि में प्रवेश कर जाएंगे और अभिजित मुहूर्त का समय दिन में ग्यारह बजकर के तैंतीस मिनट से दोपहर बारह बजकर के सत्ताईस मिनट तक का होगा। वहीं राहुकाल दोपहर तीन बजे से शाम साढ़े चार बजे तक। जैसा कि आप सभी जानते हैं, कोई भी नया और शुभ कार्य जिस कार्य से चिरकाल तक लाभ लेना हो, ऐसे प्रत्येक कार्य को अभिजित मुहूर्त में प्रारंभ करना चाहिए। ये अभिजित मुहूर्त हरि को अति प्रिय है। राहु काल में कोई भी नया कार्य प्रारंभ नहीं करना चाहिए। आज निर्जला एकादशी व्रत का पारण है और आज प्रदोष व्रत भी है। भोलेनाथ की आराधना प्रदोष काल में सभी गृहस्थाश्रमियों को अवश्य ही करना चाहिए। अगर आप विशेष कोई आराधना नहीं करना चाहते तो कम से कम जाकर के प्रदोष काल में भोलेनाथ का दर्शन अवश्य कर लीजिए। विशेषकर वो सभी लोग जिनकी जन्म कुंडली में चंद्रमा किसी भी प्रकार से पीड़ित है। प्रिय दर्शकों, आज दिव्य महाप्रयोग में मैं बुध को बलवान करने के लिए एक बड़ा ही दिव्य उपाय आपको बताने वाला हूं। तो दिव्य महाप्रयोग की बात करेंगे, लेकिन उससे पूर्व बात कर लेते हैं ग्रह स्थितियों की। राहु और बुध युति बनाकर वृषभ राशि में संचरण कर रहे हैं, तो वहीं आज सूर्य मिथुन राशि में है। गोचर कुंडली में आज एक परिवर्तन हुआ और शुक्र प्रातःकाल चार बजकर के बाईस मिनट पर राशि परिवर्तन कर जाएंगे और ये कर्क राशि में मंगल जहां की पूर्व से ही उपस्थित हैं, युति बनाएंगे। चंद्रमा तुला राशि में प्रातःकाल 9 बजे तक और इसके पश्चात आज वृश्चिक राशि में प्रवेश करेंगे, जहां पहले से केतु हैं और केतु के साथ ही ये युति बनाएंगे। तो देखा जाए तो शनिदेव मकर राशि में वक्र अवस्था में और देवगुरु बृहस्पति कुंभ राशि में वक्र अवस्था में। तो गोचर कुंडली की स्थिति को जरा समझिए तो आज शुक्र मंगल की युति पर शनिदेव की दृष्टि, चंद्रमा देवगुरु के नक्षत्र में विशाखा नक्षत्र में, गज केसरी योग का निर्माण प्रातःकाल 9 बजे के पश्चात कर देंगे। हालांकि नीच राशि में अपने होंगे और केतु के साथ युति बनाए हुए होंगे। ये ग्रह स्थितियां आपको किस प्रकार से प्रभावित करने वाली हैं। मंगलवार का दिन, इस दिन में ही कहीं ना कहीं ऊर्जा है, इस दिन में ही कहीं ना कहीं तेज है, क्रोध है। किस प्रकार का रहने वाला है, कार्यस्थल पर आज आपका दिन कैसा बीतेगा, क्या करना चाहिए, आज क्या नहीं करना चाहिए, वो कौन से उपाय हैं जिसे करके आप अपने दिन को श्रेष्ठ बना सकते हैं, इन सभी विषयों की चर्चा आगे हम राशिफल में करेंगे। तो यह है ग्रह स्थिति। इन्हीं ग्रह स्थितियों के आधार पर आज मैंने आपके पूरे दिन का हाल तैयार किया है, दैनिक राशिफल तैयार किया है। वो नए दर्शक जो मेरे इस राशिफल के कार्यक्रम को आज पहली बार देख रहे हैं उनके लिए बता दूं, यह राशिफल आपके जन्मराशि के आधार पर है, यानी आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा जिस राशि में बैठे हैं वही आपकी जन्म राशि है। अगर आप अपने जन्म राशि के बारे में नहीं जानते तो फिर आप अपने प्रचलित नाम राशि के आधार पर इस राशिफल को देख सकते हैं। दिव्य महाप्रयोग की ओर आपको ले चलूं उससे पूर्व आपको बता दूं प्रिय दर्शकों, प्रत्येक मंगलवार रात्रि आठ बजकर के दस मिनट पर इसी चैनल पर मैं लाइव रहता हूं आपकी जन्म कुंडली का अध्ययन करने के लिए। प्रिय दर्शकों, ये लाइव कार्यक्रम पूर्णतः निःशुल्क होता है, जहां मैं आपकी जन्म कुंडली का निःशुल्क अध्ययन करता हूं। आप फोन या चैट के माध्यम से मुझसे जुड़ते हैं और अपनी जन्म कुंडली का, जन्म कुंडली से संबंधित किसी विशेष एक प्रश्न का लाइव जवाब पाते हैं। तो अगर आप किसी भी तरह की ऐसी परेशानी से जूझ रहे हैं जहां मेरी मदद आपको चाहिए तो लाइव में अवश्य ही उपस्थित होइएगा। बुध, जन्म कुंडली में अगर बुध कमजोर हो तो जातक की वाणी प्रभावशाली नहीं होती। जन्म कुंडली में अगर बुध कमजोर हो तो कहीं ना कहीं पुरुषों के लिए भी ये ठीक नहीं है। दांत से संबंधित भी परेशानी के पीछे कहीं ना कहीं बुध का हाथ है। बुध का कमजोर होना जन्म कुंडली में जातक के सुखों में भी कमी ला देता है। वैसे तो सुख के कारक शुक्र हैं, लेकिन बुध युवराज, क्या आप सुखों का भोग कर सकेंगे, ये तय करते हैं बुध।
सबसे बड़ी बात है आपके बुध के कमजोर होने से आपके सही बुद्धि का विकास नहीं हो पाता। एक ऐसी बुद्धि का जब जरूरत पड़ने पर आपके दिमाग में सही जवाब निकल आए, कुशाग्र बुद्धि, यह बुध के कारण होता है। बुध को ठीक करने का एक बेहद सरल तरीका है, प्रत्येक बुधवार को स्नान के जल में दूध और शहद का मिश्रण कर लेना, यानी दूध में शहद का मिश्रण करके उसे जल में मिला लीजिए और उसी जल से स्नान करिए। जन्म कुंडली का कमजोर बुध मजबूत होता है और मजबूत बुध और मजबूत होता है। बुध को बलवान करना आज के इस परिवेश में, जहां बाकी की चीजें तो बाद में देखी जाएगी, आपकी वाणी कितनी प्रभावशाली है यह सबसे पहले देखा जाता है। तो ये बुध ही तय करते हैं। अपने बुध को बलवान करने के लिए यह प्रयोग हर किसी को करना चाहिए। तो बुधवार के बुधवार आप इस प्रयोग को, जिसमें कोई बहुत कठिनाई है ही नहीं, थोड़ा सा दूध और उसमें शहद मिला लेना है, जल में मिला करके स्नान कर लीजिए। तो स्नान करने भर मात्र से आपके बुध ठीक हो जाएंगे। चलते हैं अब राशिफल की ओर। बात करेंगे राशियों के क्रम में पहली राशि मेष राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है। गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके आज सप्तम भाव में है, प्रातःकाल नौ बजे तक। इसके पश्चात आपकी राशि से अष्टम में होंगे। नीच राशि में केतु के साथ युति बनाए हुए, परंतु देवगुरु बृहस्पति के नक्षत्र विशाखा नक्षत्र में ये संचरण करेंगे। गजकेसरी योग का निर्माण तो होगा, लेकिन इसका कोई विशेष लाभ आपको नहीं मिलेगा। दिन सामान्यतया देखा जाए तो बेचैनी और चिंता लेकर के आने वाला है। खुद पर नियंत्रण बनाए रखना है। मनमानी कहीं भी अगर आप करेंगे तो आज आप मुश्किल में पड़ेंगे, चाहे वो खान पान के मामले में हो, स्वास्थ्य को लेकर के हो, अपने कार्यक्षेत्र को लेकर के हो। आज मनमानी नहीं करना, हर मामले में खुद पर नियंत्रण रखिए, नियंत्रण के साथ ही आगे बढ़िए, तभी आपके काम पूरे भी होंगे, वक्त पर पूरे होंगे। परिवार के साथ सामान्य दिन बीतने वाला है। परिवार के मध्य किसी की सेहत को लेकर के आज आपको चिंता हो सकती है। कोई बड़ा कार्य, कोई बड़ा निर्णय लेने वाले हैं तो परिवार के बड़े सदस्यों की सलाह अवश्य लीजिए। नौकरी पेशा लोगों के लिए आज का दिन सामान्य दिखाई पड़ रहा है, तो वहीं बात अगर हम व्यापारियों की करें तो सामान्य है दिन। निवेश आपके लिए किसी भी प्रकार से शुभ नहीं है, सो आप निवेश बिल्कुल ना करें। और आज आपके परिवार के सदस्य, दोस्त, आपकी संतति, आपका जीवन साथी, माता पिता, इनकी बात को मानिए, इनके कहे पर चलिए, इनके कथनानुसार कार्य करिए, यही आपके लिए भला होगा, इसी से आपकी भलाई होगी।
उनकी कही बातों पर अगर आप विचार करके चलते हैं ठीक रहेगा। प्रेम संबंध के लिए दिन बहुत बढ़िया नहीं दिखाई पड़ रहा है। प्रेम संबंध में आज परेशानी है, चिंता होने वाली है, हो सकता है मतभेद भी हो। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो वो लोग जो ब्लड प्रेशर के रोगी हैं उन्हें परेशान होना पड़ेगा। विद्यार्थियों के लिए सामान्य रहने वाला है दिन। आज रुद्र सूक्त का पाठ या श्रवण आपके लिए फायदेमंद होगा। सो प्रातः काल ही रुद्र सूक्त का पाठ या श्रवण कर लीजिएगा। लकी अंक आपके लिए आज छह, लकी कलर हल्का हरा है। और निवेश करते हैं तो बिल्कुल ना करें। वृषभ की बात कर लेते हैं। वृषभ राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है। गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके आज षष्ठ भाव में संचरण कर रहे हैं। ये चंद्रमा राशि परिवर्तन करेंगे प्रातःकाल नौ बजे, गुरु के नक्षत्र में हैं और ये जब राशि परिवर्तन करेंगे तो आपकी राशि से सप्तमस्थ हो जाएंगे। हिम्मत बनाए रखनी होगी। हर कार्य में अधिक समय जाने वाला है। कार्यस्थल पर भी कहीं ना कहीं झुंझलाहट, क्रोध आपके ऊपर हावी रहेगा। सहयोगियों का, आपके जो समर्थक हैं उनका सहयोग न मिल पाने से आज आप थोड़े चिंतित भी होंगे, बल्कि बड़ी जिम्मेवारियों में जो आपके ऊपर बड़ी जिम्मेवारी है, नेतृत्व की अगर जिम्मेवारी है तो उसमें आने वाली बाधाएं, प्रेशर आपको आज झुंझला कर रख देगी, क्रोध में डालेगी। और इस अवस्था में जहां आप क्रोध करते हैं तो मुश्किल में होंगे। एक अच्छी खबर यह है कि विपरीत का समर्थन आज आपको पूरे दिन, विपरीत का समर्थन और सहयोग पूरे दिन आपको प्राप्त होगा। यात्रा उचित नहीं है, सो यात्रा मत करिए। व्यापारियों की बात करूं तो सामान्य रहने वाला है दिन। आर्थिक पक्ष कहीं ना कहीं आपको चिंतित करेगा। कोई राज की बात, जो गंभीर बात है, उसे किसी को पता मत चलने दीजिए। आज अगर आपकी कोई राज की बात पता चल जाती है, सार्वजनिक हो जाती है, मुसीबत का सामना आपको करना पड़ेगा। प्रेम के क्षेत्र में भी आज वृषभ राशि के जातकों को उतार चढ़ाव की स्थिति देखनी होगी और विद्यार्थियों को अत्यधिक मेहनत के बाद ही जाकर के सफलता का मुंह देखने को मिलेगा। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो कोई पुराना रोग, जैसे किसी न किसी चीज से एलर्जी, आपको परेशान करने वाली है। विशेषकर बाहर अगर आप हैं तो सावधान पूरी तरह से रहिए स्वास्थ्य को लेकर के। हालांकि स्वास्थ्य में शाम तक आराम हो जाएगा, पर फिर भी स्वास्थ्य को लेकर के सावधानी जरूरी है। आज भोलेनाथ के मंदिर में जाकर के उनके ऊपर तीन बिल्व पत्र अर्पित करिए। लकी अंक दो, लकी कलर आपके लिए आज मैरून है। निवेश ना करें। मिथुन की बात करें तो गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके पंचम में प्रातःकाल नौ बजे तक, इसके पश्चात आपकी राशि से षष्ठ में इनका संचरण। गुरु के नक्षत्र में चंद्रमा आपके स्वास्थ्य पर असर डालेंगे। पेट से संबंधित परेशानी आज आपको परेशान करने वाली है। कोई कार्य प्रारंभ करने की सोच रहे हैं, कोई पहल करने की सोच रहे हैं तो दिन बिल्कुल अच्छा नहीं है, सफलता नहीं मिलेगी। कार्यस्थल पर किसी भी मामले में जिद न करें और कोई भी कदम उठाने से पहले एक नहीं सौ दफा आज जरूर सोचें।
किसी भी मामले में जल्दबाजी करेंगे तो सिवा, सिवाय मुश्किल के, कठिनाई के और कुछ नहीं मिलेगा। और एक काम खत्म होने के बाद ही दूसरे काम में हाथ डालें, एकाग्र होकर के काम करेंगे तभी सफलता मिलेगी। नया वाहन खरीदने की अगर सोच रहे हैं तो अभी रुकिए और वाहन चलाते समय आज पूरी तरह से आपको सावधान रहना होगा, क्योंकि एक्सीडेंट के मामले में अगर देखें, चोट चपेट के मामले में देखें तो आज का दिन प्रतिकूल है आपके और चोट चपेट की घटना घटित हो सकती है। आप मार, आप शेयर मार्केट या दलाली से संबंधित काम करते हैं तो बेहद सतर्क और सावधान रहिए। विशेष करके कमीशन जन्य काम जिन लोगों का है उनको सावधान होना होगा। निवेश आज आपको नहीं करना और बिना सोचे समझे बोलने से तो आपको बचना ही होगा। वाणी पर अपने संयम बनाए रखिए, नहीं तो मुश्किल में पड़ेंगे। दाम्पत्य जीवन वैसे तो ठीक है, परंतु जीवन साथी की सेहत आपको चिंतित करेगी। और विद्यार्थियों की बात करूं तो सामान्य रहने वाला है दिन। प्रेम का इजहार यानी प्यार का इजहार आज आपको नहीं करना। प्यार के क्षेत्र में कोई विशेष स्थिति नहीं दिखाई पड़ रही है। और आज स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो चोट चपेट की घटना घटित हो सकती है। स्वास्थ्य को लेकर के विशेष सावधान रहना होगा। पेट जन्य रोगों की भी शिकायत संभव है। आज केसर का तिलक अपने माथे पर करिए, पहले भगवान विष्णु को अर्पित करिए, फिर अपने माथे पर लगाइए, इससे आपको राहत मिलेगा। लकी अंक चार, लकी कलर आपके लिए आज पिंक है। कर्क की बात की जाए तो गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके चतुर्थ भाव में है। प्रातःकाल नौ बजे तक, इसके पश्चात आपकी राशि से पंचम में। दिन बहुत बढ़िया है, बेहद खास। सोचे हुए सभी कार्य केवल पूरे नहीं होने वाले, समय से पूर्व ही पूर्ण हो जाएंगे। भाग्य का आपको पूरा पूरा साथ मिलेगा और हर मामले में आपको सफलता मिलने वाली है। जहां परिवार का सहयोग मिलता हुआ दिखाई पड़ रहा है, वहीं नौकरी पेशा लोगों के लिए दिन पूरी तरह से अनुकूल, पदोन्नति के साथ साथ धन लाभ के भी योग बने हुए हैं। जरूरत पड़ने पर मित्रों से आपको मदद मिलेगी। किसी पुराने दोस्त से आज आपकी मुलाकात या बातचीत होने वाली है। व्यापारियों के लिए भी दिन अत्यंत शुभ दिखाई पड़ रहा है। निवेश आपके लिए शुभ फल प्रदायक है। और आज किसी भी तरह से बहस और विवाद से दूरी बना करके रखिए। बहस और विवाद में नहीं पड़ना। प्रेमियों के लिए बहुत बढ़िया है दिन। प्यार का इजहार करते हैं तो सफलता मिलेगी। प्रेम संबंध हर तरह से ठीक और दाम्पत्य जीवन भी पूरी तरह से सुखमय। संतान पक्ष से कोई खुशखबरी और विद्यार्थियों के लिए तो कहना ही नहीं, कदम कदम पर आज सफलता ही है। सो दिन बहुत बढ़िया। स्वास्थ्य के मामले में कोई चिंता नहीं है। खान पान पर नियंत्रण रखिए और आज भुवन भास्कर को प्रातःकाल ही जल में थोड़ा सा गुड़ मिलाकर करके अर्घ्य प्रदान करिए। लकी अंक नौ, लकी कलर आपके लिए आज पीला है। सिंह की बात कर लेते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके तृतीय भाव में प्रातःकाल नौ बजे तक, इसके पश्चात आपकी राशि से ये चतुर्थ भाव में आ जाएंगे। गुरु के नक्षत्र में ये चंद्रमा आपको हर प्रकार से सफलता देने वाले हैं। आत्मविश्वास आज आपका चरम पर होगा और हो भी क्यों ना, क्योंकि जो भी कार्य आप हाथ में लेंगे उस कार्य में आपको सफलता मिलेगी। कार्यस्थल पर जहां आपके दिए गए सुझावों का सम्मान होगा, वहीं ऑफिस में अगर किसी से कोई विवाद होता है या कहीं भी किसी से कोई लड़ाई झगड़ा वाद विवाद होता है तो आपकी जीत तय है। फिर भी इस तरह की स्थिति, स्थिति से तो दूरी बना करके ही रहना होगा।
कार्यस्थल पर जो आपके अधीनस्थ हैं उनका आपको पूरे पूरी तरह से सहयोग मिलेगा। कुल मिलाकर के देखा जाए तो आज का दिन बहुत बढ़िया है। बस किसी भी बात पर आक्रामक मत होइए। खर्च में वृद्धि के योग हैं, परंतु धनागमन से हर तरह की चिंता दूर हो जाएगी और यात्रा आपके लिए शुभप्रद होने वाली है। यात्रा से आपको लाभ मिलेगा, यात्रा अवश्य करिए। व्यापारियों के लिए भी आज का दिन मैं ठीक ठाक देख रहा हूं, निवेश आप कर सकते हैं। आज चिंता घर में कलह न हो, मतभेद न हो, इस बात को लेकर के बस सावधानी बरतिए। बाकी कहीं कोई चिंता नहीं दिखाई पड़ रही है। और किसी को धन उधार ना दें। जीवन साथी की भावनाओं का सम्मान करिए, ये भी आपके लिए बहुत बढ़िया है। तो वहीं गोचर कुंडली में शुक्र का जो परिवर्तन हुआ है वो भी आपके लिए हर तरह से बढ़िया दिखाई पड़ रहा है। विद्यार्थियों के लिए भी बहुत बढ़िया है दिन, आगे बढ़ने के दृष्टिकोण से तो कहना ही नहीं। वाहन चलाते हैं तो जरा सावधान रहिए, चोट चपेट की घटना घटित हो सकती है और अपने खाने पीने पर भी नियंत्रण बनाए रखिएगा। गणेश जी को आज दूर्वा अर्पित करिए। लकी अंक आपके लिए आठ, लकी कलर आपके लिए हल्का लाल, निवेश आप करें। कन्या के लिए देखा जाए तो गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके द्वितीय में संचरण कर रहे हैं, तृतीय में ये आ जाएंगे प्रातःकाल नौ बजे, तो दिन बढ़िया है। गुरु के नक्षत्र में है। गोचर कुंडली में एक और परिवर्तन शुक्र के रूप में हुआ है। यह परिवर्तन भी आपके लिए लगभग, हालांकि देखा जाए तो इस परिवर्तन में एक चिंता की बात यह है कि शुक्र और मंगल की युति और इस युति पर शनिदेव की दृष्टि, मैंने बताया था कि सतर्क रहेगा। हालांकि दिन बहुत अच्छा है आपके लिए। आपके लिए यह गोचर भी शुक्र का बहुत बढ़िया और आज का दिन भी आपको आपकी योग्यता के अनुरूप ही फायदा मिलने वाला है। धनलाभ के प्रबल योग में बन रहे हैं। लोग आपके बारे में क्या सोचते हैं इसकी परवाह तो अवश्य करिए, परंतु लोग आपके बारे में क्या सोचते हैं ये आप ही मत सोचते रहिए। अपने कार्य के प्रति गंभीर होइए और आगे बढ़ जाइए। ये सही समय है अपने आप को सिद्ध करने का, सफल होने का। जरूरत पड़ने पर दोस्तों से, किसी ऐसे व्यक्ति से जिसे आप अपना आदर्श मानते हो, उनसे आपको सही राय मिलने वाली है। नौकरी पेशा लोगों के लिए भी आज का दिन मैं बहुत बढ़िया देख रहा हूं और व्यापारियों की अगर हम बात करें तो धनलाभ के दृष्टिकोण से दिन बेहद खास बहुत बढ़िया रहने वाला है। निवेश करना आपके लिए श्रेयस्कर होगा, श्रेष्ठ होगा। बाहर का भोजन आज आपको नहीं करना है। प्यार का इजहार आज आप करना चाहते हैं तो कर दें, परंतु ध्यान रखिएगा गलतफहमी जो लोग प्रेम के क्षेत्र में पहले से ही हैं वहां जरा सावधानी जरूर बरतनी होगी। शुक्र और मंगल के संबंध के कारण और शनि के दृष्टि संबंध के कारण गलत फहमी उत्पन्न होने की संभावना है। विद्यार्थियों के लिए दिन सामान्यतया ठीक दिखाई पड़ रहा है और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो आज गले में दर्द की शिकायत संभव है। जरा अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखिएगा। लकी अंक दो, लकी कलर आपके लिए आज पीला है। निवेश आप सावधान होकर के अवश्य करिए। तुला के लिए देखा जाए तो गोचर कुंडली में आज पहला परिवर्तन शुक्र के लिए, शुक्र आपकी राशि से आज दसम में आ गए हैं और एक और परिवर्तन चंद्रमा जो कि आपकी राशि पर है, प्रातःकाल नौ बजे राशि परिवर्तन करके आपकी राशि से द्वितीय भाव में चले जाएंगे।
करियर पर ध्यान देने के लिए यह समय बहुत आवश्यक है। दिन अच्छा है, करियर में मजबूती मिलेगी। जमीन जायदाद से संबंधित जितने भी कार्य हैं वो कार्य बनते हुए दिखाई पड़ रहे हैं। यह शुक्र का गोचर भी आपके लिए बढ़िया दिखाई पड़ रहा है। किसी भी तरह की खरीदारी या बिक्री के मामले में भी आज का दिन आपके लिए लाभप्रद बना रहने वाला है। और बातचीत से तो किसी भी तरह की समस्या का समाधान आप ढूंढ ही लाएंगे, परंतु वाणी पर नियंत्रण रखना होगा। गोचर कुंडली में चंद्रमा नीच राशि में प्रवेश करने जा रहे हैं, गुरु के नक्षत्र में है, परंतु वाणी पर नियंत्रण आवश्यक है। नौकरी पेशा लोगों के लिए दिन बहुत बढ़िया है। सरकारी नौकरी से जुड़े हुए हैं तो बहुत बढ़िया, कोई रुका हुआ काम आपका पूर्ण होने जा रहा है। और व्यापारियों के लिए देखा जाए तो दिन हर प्रकार से बढ़िया है। रुका हुआ पैसा वापस आता हुआ दिखाई पड़ रहा है। आज का काम बस कल पर मत टालिए, जो करना है आज करिए। जीवन साथी से वैचारिक मतभेद की संभावना है, जरा सतर्क और सावधान रहिए। बहुत सोच समझ करके बोलना, वाणी पर संयम रखना जरूरी है, तब दाम्पत्य जीवन सुखद होगा। और विद्यार्थियों की बात करूं तो बहुत बढ़िया है दिन। पढ़ाई को लेकर के थोड़ा तनाव रहेगा, लेकिन सफलता के दृष्टिकोण से दिन कहीं से भी कमजोर नहीं है। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य को लेकर के थोड़ी चिंता हो सकती है, थोड़ी परेशानी, आज थकान ज्यादा ही होगा, बाकी कोई चिंता वैसे नहीं है। आज रात्रि सूक्त का पाठ अवश्य करिएगा, या श्रवण भी कर सकते हैं। लकी अंक आपके लिए दो, लकी कलर आपके लिए आज ब्राउन है। निवेश भी आप सावधान होकर के कर सकते हैं। वृश्चिक के लिए देखा जाए तो गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके बारहवें में है, प्रातःकाल नौ बजे तक। इसके पश्चात आपकी राशि पर आ जाएंगे। केतु के साथ युति बनाइए चंद्रमा। गोचर कुंडली में एक और परिवर्तन शुक्र के रूप में। शुक्र आपकी राशि से आज भाग्यभाव में शनि की दृष्टि से दृष्ट मंगल के साथ युति बनाए हुए आत्मविश्वास बनाए रखना होगा। सफलता चाहिए तो सफलता पाने के लिए हर कार्य की गहराई में चरम तक जाना होगा। मेहनत एकाग्र होकर के जितना अधिक से अधिक करेंगे सफलता आपको तभी मिलेगी। मन बड़ा ही सक्रिय रहने वाला है। जो भी कार्य आप हाथ में लेंगे उसमें कहीं ना कहीं बाधा, मुसीबतें, परेशानियां आती रहेंगी। सो सबसे पहले तो आज एकाग्रता को अपना हथियार बनाइए और एक काम पूरा होने के बाद ही दूसरे काम में हाथ डालिए। कार्यक्षेत्र में प्रगति के दृष्टिकोण से देखा जाए तो दिन सामान्यतः ठीक है, तो वहीं धन के क्षेत्र में चली आ रही रुकावट आज यथावत बनी हुई बने हुई रहने वाली है। रुका हुआ कार्य पूर्ण तो होगा, लेकिन उसका जो आपको अपेक्षित रिजल्ट है, वो लाभ है, वो नहीं मिलेगा। व्यापारियों के लिए दिन सामान्य दिखाई पड़ रहा है। आर्थिक पक्ष सामान्य है, कोई बहुत मजबूती वहां नहीं है। और आज कार्यस्थल पर नौकरी पेशा लोगों को एक मूल मंत्र याद रखना है, बॉस से असहमति प्रकट करने की चीज नहीं है, आज तो बिल्कुल मत करिएगा। जीवन साथी के साथ तालमेल बिठाए रखिए, इसी में आपकी भलाई है, घर की भलाई है।
और प्यार का इजहार आज आपको नहीं करना, वरन इस मामले में आपकी सफलता है, सामने से ही पहल होने वाली है। विद्यार्थियों के लिए मिला जुला, परंतु सफलता इतनी मिलेगी कि दिन को आप अच्छा कह सकते हैं। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में कफ जन्य रोग, मानसिक अशांति, अज्ञात भय, ये सब स्वास्थ्य में है, से परेशानी होगी। लकी अंक तीन, लकी कलर आपके लिए आज सफेद और निवेश आप ना करें। धनु की बात करें तो गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से लाभ भाव में है। प्रातःकाल नौ बजे ये राशि परिवर्तन करेंगे और आपकी राशि से ये बारहवें भाव में, तो वहीं शुक्र का परिवर्तन जो कि आपकी राशि से अष्टम भाव में शनि की दृष्टि से दृष्ट, परेशानी होगी, चिंता होगी, प्रेम संबंध में परेशानी, दाम्पत्य जीवन में परेशानी, तो वहीं कार्य क्षेत्र में भी नाना प्रकार की परेशानियों का आपको सामना करना पड़ेगा। गोचर कुंडली में चंद्रमा गुरु के ही नक्षत्र में है, अतः धैर्य से काम किया जाए, सबके साथ मिलजुल करके रहा जाए तो इतना लाभ तो हो ही जाएगा कि आप शांति से दिन को बहुत बहुत बढ़िया कह सकते हैं। पारिवारिक संबंधों को महत्व दीजिए, मित्रों की मदद या ऐसे वो सभी लोग जिन्हें आप कहीं ना कहीं शुभ चिंतक मानते हैं, उनसे राय और इनकी मदद लेकर के आगे बढ़िए तो आपके काम आसानी से होंगे। कार्यस्थल पर अधिकारियों से किसी न किसी बात को लेकर के बहस हो सकती है। यात्रा आपके लिए सुखद नहीं है। एक ही बात आज और ख्याल में रखिए कि आज जितने भी अधूरे काम हैं उन्हें ही पूरा करिए, कोई नया कार्य प्रारंभ आज आपको नहीं करना है, नहीं तो धन हानि के साथ साथ नुकसान और छवि भी दागदार होगी। झूठ बोलने से आपको बचना है। अविवाहित हैं तो विवाह का प्रस्ताव न तो भेजना है न स्वीकार करना है। प्रेम संबंध के लिए दिन उतार चढ़ाव भरा और दाम्पत्य जीवन में अगर देखें तो जीवन साथी की सेहत आपको मुश्किल में डालेगी, जीवन साथी के शक का शिकार आपको होना पड़ेगा। ये बात प्रेम के क्षेत्र में भी शुक्र के परिवर्तन के कारण लागू हो रहा है। और विद्यार्थियों की बात करूं तो मेहनत से पीछे मत हटिए और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से दृष्टिकोण से देखें तो पुराने रोग आपको फिर से परेशान कर सकते हैं, विशेष करके मधुमेह के रोगी सावधान रहें। आज प्रातःकाल कुत्ते को खाने के लिए कुछ दीजिए। लकी अंक आपके लिए तीन, लकी कलर आपके लिए आज पीला है। निवेश ना करें। मकर की बात कर ले तो गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके आज दसम भाव में है, प्रातःकाल नौ बजे तक। इसके पश्चात आपकी राशि से लाभ भाव में हो जाएंगे। एक और परिवर्तन शुक्र के रूप में जो कि आपकी राशि से सप्तम में, हर प्रकार से दिन आपके लिए बढ़िया, लाभदायी और फायदेमंद साबित होने वाला है। कोई बड़ा कदम उठाना चाहते हैं तो दिन अनुकूल है, अवश्य उठाइए, सफलता मिलेगी। कार्यस्थल पर आज काम थोड़ा ज्यादा होगा, एक्स्ट्रा मेहनत आपको करनी होगी, लेकिन सफलता मिलेगी। भूमि, भवन, वाहन से संबंधित जितने भी कार्य हैं आप करिए। शुक्र का ये परिवर्तन भी आपके लिए बहुत बढ़िया बनकर के आया है। लोगों से मिलने जुलने के लिए बहुत बढ़िया है समय, नए अवसर आपको नजर आने लगेंगे। व्यापारियों के लिए भी बहुत बढ़िया है समय, आमदनी में आपकी वृद्धि होने वाली है। पैसों को लेकर के अगर चिंता है तो वो चिंता दूर होगी। किसी भी तरह के विवाद से आपको दूर रहना है।
मन में आज कई तरह के विचार उत्पन्न होंगे, लेकिन इन विचारों पर बस विचार ही करिए, कदम मत उठाइएगा। दाम्पत्य जीवन सुखद, प्रेमियों के लिए बढ़िया है दिन। कोई निर्णय लेना चाहते हैं प्रेम के क्षेत्र में तो ले सकते हैं, विशेष करके प्रेम को विवाह में तब्दील करने के लिए पेरेंट्स से बात आप करिए, अच्छा रहेगा आपके लिए। विद्यार्थियों के लिए भी बहुत बढ़िया है दिन, मेहनत से आप पीछे मत हटिए और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो कोई परेशानी नहीं है। ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस मंत्र का आज इक्यावन बार जप कर लीजिएगा। लकी अंक एक, लकी कलर आपके लिए आज स्काई ब्लू है और निवेश आप करें। कुंभ की बात की जाए तो गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके भाग्य में प्रातःकाल नौ बजे तक, इसके पश्चात आपकी राशि से ये कर्म में आ जाएंगे, तो वहीं शुक्र और मंगल की युति बनेगी गोचर कुंडली में, शनि की दृष्टि से दृष्ट। ये भी आपके लिए है तो ठीक, हर काम आपको बेहद अलग ढंग से करना होगा, कोई गैर कानूनी काम मत करिएगा। आपकी महत्वाकांक्षा, आपकी चाहत चरम पर होगी, लेकिन ये न केन प्रकारेण, जैसे भी हो मुझे ही फायदा मिलना चाहिए, इस सोच के साथ आगे बढ़ते हैं तो मुश्किल में पड़ेंगे। हाँ, कार्य के लिए प्रयत्न करिए, ऋण लेने के लिए प्रयत्नशील हैं तो सफलता मिलेगी। कार्यस्थल पर जिम्मेवारियां बढ़ने वाली हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से षष्ठ में गुरु के नक्षत्र में है, फलस्वरूप बहुत ज्यादा मेहनत करनी होगी। स्वास्थ्य का ख्याल रखिएगा क्योंकि पेट से संबंधित परेशानी होगी। व्यापारियों को व्यापार में आज कड़ी टक्कर मिलने वाली है, प्रतिद्वंदियों के मुकाबले आपका व्यापार कमजोर पड़ेगा। खर्च से परेशान होंगे तो वहीं किसी न किसी कानूनी अड़चन के कारण भी परेशान होने वाले हैं। किसी को पैसा उधार मत दीजिएगा, उधार देना कहीं से भी ठीक नहीं है। और आज प्रेमी के साथ अनबन या किसी न किसी बात को लेकर के मतभेद होने वाली है। दाम्पत्य जीवन तो वैसे ठीक है, कहीं कोई दिक्कत नहीं दिखाई पड़ रहा है, तो वहीं विद्यार्थियों को सफलता मिलेगी, सहयोग मिलेगा, मेहनत से आप पीछे मत हटिए। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो गैस व एसिडिटी की परेशानी, पेट से संबंधित परेशानी आज रहेगी। बजरंग बाण का पाठ प्रातःकाल ही तीन बार। लकी अंक चार, लकी कलर आपके लिए आज सफेद है। निवेश आप ना करें। मीन के लिए देखा जाए तो गोचर कुंडली की स्थिति बहुत अच्छी है। गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से अष्टम में प्रातःकाल नौ बजे तक, इसके पश्चात भाग्यभाव में एक और परिवर्तन शुक्र के रूप में, जो कि आपकी राशि से पंचमस्थ शनि की दृष्टि है, सो प्रेम संबंध में थोड़ी मुश्किलें आएंगी, लेकिन अचानक धन लाभ होने वाला है। पूर्व का किया किसी से वादा आज आपको निभाना पड़ेगा। संतान की ओर से सहयोग, प्रेम के क्षेत्र में जैसा मैंने कहा गलतफहमी उत्पन्न होगी, लेकिन प्यार का इजहार करने के लिए दिन बढ़िया है, तो वहीं कोई खुशखबरी आपको मिल सकती है। योजना आपकी सफल होने वाली है। आलस्य से बचिए तो आप हर क्षेत्र में आज सफल हैं। कार्यस्थल पर भी आज आपका दिन बहुत बढ़िया दिखाई पड़ रहा है। और व्यापारियों की बात करूं तो व्यापार में लाभ के योग बने हुए हैं। नए व्यापार की योजना बनती दिखाई पड़ रही है। बिना सोचे समझे किसी से वादा मत करिएगा, अन्यथा आपका फंसना निश्चित है। किसी का पूर्व का किया वादा तो निभाना पड़ेगा, लेकिन आज कोई वादा नहीं करना। प्रेम संबंध में वैचारिक मतभेद की संभावना है, अपने गुस्से पर काबू करिए। और विद्यार्थियों की बात करूं तो मेहनत थोड़ी ज्यादा करनी पड़ेगी सफलता के लिए, तब जा करके सफलता मिलेगी। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो आलस्य और थकान से आज आप परेशान हो सकते हैं। नींद की कमी भी थोड़ी होगी।
लाल पुष्प की माला ले जाकर के मां भगवती जगदम्बा को अर्पित करिए। लकी अंक दो, लकी कलर आपके लिए आज सफेद है और निवेश भी आप कर सकते हैं। तो प्रिय दर्शकों, ये था मेष से लेकर के मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों का पूरे दिन का हाल। अभी के लिए बस इतना ही। इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार।